हेलो गाइस, आज हम इस वीडियो में Force and Law of Motion पूरा चैप्टर क्लियर करेंगे हमने जो कुछ भी पिछली वीडियो में क्लियर किया है उसको हम क्विक रिवीजन करेंगे तो इस्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक Force and Law of Motion तो इसमें पहला टॉपिक हमारा था What is Force, Force क्या होता है पढ़ाता कि Push और Pull हमारा Force होता है यानि कि अगर हम किसी Object पर Push या Pull करते हैं तो वह हमारा Force कहलाता है कैसे माल लीजिए हमने किसी दरवाजे को Push किया और वो दरवाजा खुल किया तो यानि कि हमने उस दरवाजे पर Force लगाया था और वहीं अगर हमने किसी Object को Pull किया और वो Object Move हो गया तो यानि कि हम कहेंगे कि इस Object पर हमने Force लगाया तो यानि Push और Pull जो यह होते हैं हमारे Force के Effect है जैसा कि Force हमने लगाया Push के जरिए तो यानि Push हमारा एक Effect हुआ पुल हमारा एक effect हुआ, तो यानि कि force के effect है push और pull, अगर हम किसी object को push या pull करते हैं, तो यानि कि हम किसी object पर force लगा रहे हैं, तो यही होता हमारा force, second topic हमें पढ़ाता, what is balanced and unbalanced force, तो जैसे कि मान लीजिए कि इस table पर कोई एक int रखी हुई है, उसके दोनों side पर हमने रस्वी बांद हुई है, और इस table के दोनो side, एक लड़का A खड़ा हुआ है, दूसर लड़का B खड़ा हुआ है, तो पहले इन्होंने इस int को बरावर magnitude के force से इस int को कीचा, तो इस int में कोई movement नहीं हुआ, यानि कि अब इस पिरकार के force को हम कहते हैं balanced force, जब किसी object पर दोनों तो वह हमारा होता है balanced force, जैसा कि इस int पर हम इस तरफ से भी equal amount का force लगा रहे थे, और इस तरफ से भी हम equal amount में opposite direction ने force लगा रहे थे, तो यानि कि यह हुआ हमारा, तो यानि कि यह हमारा हुआ balanced force, तो वहीं आप बात करें unbalanced force की, माल लीजिए A और B आप force लगा रहे थे, त तो फिर यह int जो है हमारी A वाली के तरफ move हो गई, जिस तरफ ज्यादा force लगा, तो यानि कि इस परकार के force को कहते हैं unbalanced force, जब किसी object पर दो अपुची direction से unequal amount के force लगते हैं, और object में movement उस direction में हो दी है, जिस direction में ज्यादा amount का force लगने लगता है, तो उसे हम कहते है unbalanced force unbalanced force, तो फिर आब हम balanced और unbalanced force हो जान चुके हैं, अब पढ़ते हैं आपने तीसे topic की तरफ, तो फिर Newton ने अपने पहले law में कहा, अगर कोई object rest position में है, या कोई object uniform motion से straight land में चल रहा है, तो वो object अपनी state या position तब तक चीज़ नहीं करेगा, जब तक उस पर कोई बहारी unbalanced external force ना लगा दें, तो इसे ही हम Newton first law motion कहते हैं, तो अब हम Newton first law motion जान चुके हैं, तो अब जान लेते हैं कि inertia हमारा क्या होता है, जैसा कि मान लोग कोई object rest position में है, या कोई object uniform motion से हमारा straight line में चल रहा है, तो इनके अंदर एक tendency होती है कि ये अपनी state change करने का जरूत करेंगी, तो passenger और बस अचानक से चल देती है, तो पहले ये तो हमें पीछे कि तरफ दख्का क्यों लगता है, inertia को जासे, क्यों पहले हम इस बस में जब ये बस rest position में थी, तो हम भी rest में थे, और बस अचानक से motion में आ गई, यानि कि चलने लगी, तो हमने अपनी rest position को change करने का वरोत किया और बस तो आगे motion में होगे थी, तो हम अपनी rest position करने का वरोत कर रहे थे, इसलिए हमें पीछे कितर दख्का लगा, बट जैसे हम पता चला कि अगर हम थोड़े दिर और rest position में रहे, तो हम गर जाएंगे, इसलिए हमने अपनी position change कर ली, यानि कि अगर कोई object अपनी position change करने क वरोत करे, state change करने का वरोत करे, तो उसे ही हम कहते है inertia, तो पर आप जानते है newton second law motion को, momentum क्या होता है, पहले यह जान लेते हैं, किसी object का momentum होता है, उस object का mass और वो किस velocity से चलना है, उसका multiply होता हमारा momentum, तो माल लीजिए कोई एक object है, वो उसका mass m है और u velocity से चलना था, उस प velocity हमने u से बढ़ा कर v कर दी, mass तो हमारा m ही रहेगा, क्योंकि object same है, तो हमने velocity चेंज कर दी, तो इस पर हमने कितना force लगाया, इस ही कि measure करने के लिए newton ने हमें second law motion समझाया, तो उन्होंने कहा कि जो force होता है, वो rare change of momentum की हमारी proportional होता है, यानि कि इस position पर जो momentum था, और इस position पर जो momentum हो गया, उसका में जो change में जितने time में हो रहा है, उसका rate change of momentum proportion हो जाएगा हमारी force के, तो माल लिजे कोई force F हमने लगाया था, तो rate change of momentum, इस point पर हमारा momentum Mv हो जाएगा, और इस point पर हमारा momentum Mv हो जाएगा, तो F अनि कि proportional हो जाता है, Mv minus u upon t, तो V upon u minus t यानि कि acceleration हमार तो हमने इसके जगा ए रख दिया और proportional का finite है तो हमने यहां पर k constant रख दिया था k constant कमान एक था माल लिया हमने क्योंकि माल लीजे किसी object पर हमने एक data का force लगाया एक कुलोग कराम आले object पर तो वह एक 1 meter per second square उसका acceleration होगा तो इसलिए k कमान एक हो जाता है तो फिर हमने k कमान एक रख तो f equal to m में आ जाता है यानि कि यह हमारा Newton second law motion का derivation हो जाता है इसका detail video हमने अपनी वीडियो में पहली upload कर चुके है तो यह हमारा होता है Newton second law motion अगर किसी object का rate change of momentum हो रहा है वो होता है proportional किसी object पर लगाया गया external unbalanced force के in the direction of force के तो यह होता माना Newton second law motion तो अब बढ़ते है Newton third law motion की तरफ तो पर इंफान्टिस Newton ने अपने third law motion बताया कि अगर किसी object पर हम कोई force apply करते हैं तो वो object opposite direction में उतने ही magnitude का force apply करता है इसे ही हम newton third law motion कहते हैं जैसे हैं कि हमने इस object पर 10 newton का force अपलाई किया तो इस object ने हम पर वापस 10 newton का force opposite direction में अपलाई किया तो बस इसे ही हम कहते हैं newton second third law motion इसमें एक बात को जान लेना और जरूरी है कि ये दोनों force जो होते हैं जो force हमने इस object पर लगाया वो होता है action force और जो force हम इस object ने हम पर लगाया वो होता है reaction force ये दोनो action और reaction force अलग-अलग object पर लगते हैं ना कि एक object पर नहीं तो काफी बार हम action force और reaction force को cancel out कर देते हैं वो गलत होता है तो अब बढ़ते हैं आपने conservation of momentum की तरफ, conservation of momentum कहता है कि दो object का टकराने से पहले का total momentum और टकराने के बाद का total momentum हमेंसा रहता है same, जैसा कि A object था और एक object दूसरा B था, A object थमारे U1 velocity पे चलना था, B object थमारे V1 velocity पे चलना था, A object की थोड़ी velocity ज़्यादा थी, तो कुछ time के बाद A object, B object से जाकर टकरा गया, तो A object ने B object पा force apply किया, तो B object ने अब होजिक direction में उतनी magnitude का force apply किया, तो फिर कुछ time और उसकी A object की value velocity होगी U2, और B object की value velocity होगी V2, तो फिर इसके बाद, starting में A की value velocity और, तो फिर starting में टकराने से पहले, A का momentum और B का momentum जोड़ दें, और टकराने के बाद, A का total momentum और B का total momentum, इनका total sum, यह टकराने से पहले और टकराने के बाद का रहता है same, जैसा कि यहाँ पर आपको execution में दिख रहा है, टकराने से पहले, यानि before collision और after collision, before collision और after collision, momentum total रहता है same, यही होता है हमारा contribution of momentum पूरा derivation हमने पूरे पिछली वीडियो में upload कर दिया है उसको आप detail में देख सकते हैं तो इसी के साथ हमने 4 cent long motion का पूरा chapter इस वीडियो में clear कर लिया है और जितने भी topic हमने इस वीडियो में पढ़े हैं उनका पूरा detail में वीडियो हमारे इस चैनल पर डले हुए हैं आप देख सकते हैं मिलते हैं next video में तब तक के लिए thank you friends